नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारी कल की वीडियो को इतना प्यार दिखाने के लिए। आज हम आपके लिए एक और कंपैरिजन लेके आ गए हैं। मेरे साइड में जो व्हाइट वाली गाड़ी खड़ी है वो है XL वेरिएंट और जो ब्लैक वाली गाड़ी खड़ी है वो है XV वेरिएंट। वीडियो को एंड तक देखें और इन दोनों में डिफरेंसेस और आपको कौन सा ऑप्ट करना चाहिए ये सभी डिटेल्स पहुंचाएंगे। इस शूट में हमें असिस्ट किया है यूवी निसान ओखला ने, तो स्क्रीन पर आ रहे कॉन्टैक्ट नंबर पर इन्हें कॉन्टैक्ट करें। चलिए अब आपको फ्रंट से डिफरेंसेस काउंट करा देते हैं पहले। तो यहाँ चेकआउट करिए, सबसे ज़्यादा गाड़ी ब्लैक में सूट हो रही है और पीछे ब्राउन में भी आप एक Magnite देख पा रहे हैं। ग्रिल सेम दी गई है, स्किड प्लेट सिल्वर कलर की। और डिफरेंसेस की बात करें तो हेडलैम्प्स भी सेम है। यहाँ पे क्रोम ऑर्नामेंटेशन और फॉग लैम्प की जगह खाली है, जबकि ब्लैक वाली गाड़ी में आपको ये दोनों जगह भरी मिलेंगी। ये चेकआउट करें, यहाँ डीआरएल दिया गया है और नीचे फॉग लैम्प प्रोवाइडेड है। इसके बाद ग्रिल यहाँ पे भी सेम दी गई है और स्किड प्लेट यहाँ भी सिल्वर है। चलिए अब आगे चलते हैं। ये देखिए ब्राउन कलर में आपके सामने Magnite. अब व्हील्स चेकआउट कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के। उससे पहले ORVMs और Magnite की बैजिंग दोनों ही वेरिएंट्स में सेम है विद टर्न इंडिकेटर्स। ये चेकआउट करें, 16 इंच के अलॉय व्हील्स जो डायमंड कट है 195/60 R16 के साइज़ में, और साथ ही ये अलॉय व्हील्स जैसे दिखने वाले व्हील कैप्स, और इनका भी साइज़ है 195/60 R16। चलिए अब दूर से एक साइड लुक ले लेते हैं वाइट वाली गाड़ी का। तो रूफ रेल्स दिख पा रहे हैं, बॉडी कलर डोर हैंडल्स हैं और ब्लैक क्लैडिंग है। अब ब्लैक वाली में बात करें तो क्लैडिंग में सिल्वर का टच है, क्रोम डोर हैंडल्स दिए गए हैं, roof rails as it is है और अलॉय व्हील्स का डिफरेंस तो है ही। साथ ही रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है आपको डोर हैंडल पे। अब यहाँ आपको चेकआउट कराएं तो ये देखिए, ये आपको ब्लैक मिल रही है और यहाँ पे आपको सिल्वर मिल रही है, साइड क्लैडिंग जिसे बोलते हैं। अब चलते हैं अपने रियर लुक की तरफ, और रियर में या फ्रंट में कमेंट सेक्शन में बताएं आपको कौन सा कलर ज़्यादा अच्छा लग रहा है। चलिए रियर में देख लेते हैं तो सिल्वर स्किड प्लेट है, रियर पार्किंग सेंसर्स हैं, रिफ्लेक्टर्स हैं, नंबर प्लेट के लिए प्लेसमेंट और कैमरा भी दिया गया है, रूफ रेल्स और माइक्रो एंटीना। माफ़ी चाहूँगा गाड़ी थोड़ी गंदी है। और दूसरी साइड से भी एक लुक ले लें। ओवरऑल ब्लैक में गाड़ी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। चलिए अब बारी आ गई है वाइट वाली को दिखाने की। तो रियर में आ गए हैं वाइट वाली के अब, और टेल लैम्प्स दोनों में सेम मिलेंगे, वाइपर, वॉशर, डिफॉगर सब सेम है, स्किड प्लेट, सेंसर्स। बस एक फ़र्क मिलेगा रियर में आपको कि ब्लैक वाली XV में रियर कैमरा था जबकि इसमें नहीं मिलेगा।
ये दूसरी साइड चेकआउट कर लें इसकी। एक्सटीरियर में आपको यही कुछ डिफरेंसेस मिलते हैं। इसके बाद बात करते हैं थोड़ी सी इंटीरियर की। उससे पहले दोनों का इंजन भी चेकआउट कर लेते हैं। आपको बता दें ये दोनों ही नॉन टर्बो इंजन है, तो चेक कर लेते हैं, बाई चांस कोई हिडन कॉस्ट कटिंग करी हो गाड़ी में तो वो भी चीज़ पता लग जाएगी। सबसे पहले ब्लैक वाली का इंजन भी देख लेते हैं। तो सेम इंजन और सेम इंसुलेशन दिखाई दे रही है। इसके बाद वाइट वाली की तरफ चलते हैं एक बार, और यहाँ पे भी बिल्कुल सेम चीज़ों का यूज़ दिखाई दे रहा है। चलिए एक बार बूट भी चेकआउट कर लेते हैं। डीआरएल भी दिया गया है इस गाड़ी में, ब्लैक वाली में। तो यहाँ आपको पार्सल ट्रे मिल जाती है XL वेरिएंट में, और spare wheel same red colour का पंद्रह इंच। उसके बाद आपको हुक मिल जाते हैं बूट में, और बूट को बंद कर देते हैं। और अब चलते हैं अपनी ब्लैक वाली गाड़ी की तरफ। ये high mount stop lamp, rear wiper, washer, defogger. Black वाली का ऑलरेडी बूट हमने खोल के रखा हुआ है, और पार्सल ट्रे आपको यहाँ भी मिल जाती है, बट बूट में एक एडिशनल चीज़ है। ये देखिए, ये लेफ्ट साइड में आपको बूट लैंप मिल जाता है, ये एडिशनल है। चलिए यहाँ इसका भी बूट बंद कर देते हैं, और यहाँ भी सेम पैटर्न फॉलो किया गया है। अब बारी आ गई है आपको XL का इंटीरियर दिखाने की। Lock and lock silver door handles, power window और mirror controls, dual tone finish मिल जाती है, हेडलैम्प लेवलर मिल जाता है। और चलिए स्टीयरिंग को एक बार सीधा कर देते हैं। उससे पहले एक बार गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। इसमें आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं मिलेगा, जबकि XV वेरिएंट में मिल जाता है। स्पीडोमीटर कुछ ऐसा मिलेगा, ये टू डेन का ऑडियो सिस्टम, और यहाँ पे आपको कप होल्डर्स मिल जाएंगे, सीट फैब्रिक है। ओवरऑल कल भी आपको ये गाड़ी हमने XL वेरिएंट XE से कंपेयर करके दिखाया था, तो चीज़ें लगभग सेम ही है, बट आज हम कंपैरिजन कर रहे हैं इससे हायर वेरिएंट से। यहाँ आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है, माइक मिल जाता है, केबिन लैंप मिल जाता है, और ड्राइवर साइड कुछ भी नहीं मिलेगा। चलिए यहाँ चेकआउट कर लीजिए एक बार। इसके बाद अपने अदर एस्पेक्ट्स को कवर करते हैं। इसके स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स पे एक बार ध्यान दें, और इसकी की आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, कुछ ऐसी रिमोट की मिल जाती है, बट आपको की इंसर्ट करनी पड़ेगी। और अब रियर सीट की तरफ चलते हैं। रियर डोर पैनल बिल्कुल फ्रंट की ही तरह दिया गया है, और रियर सीट में आपको आर्मरेस्ट अभी तक नहीं मिला है। रियर में आपको पार्सल ट्रे इस वेरिएंट में मिल चुकी है, जैसा कि हमने एक्सटीरियर में भी बताया था, और रियर केबिन लैंप मिलता है। चलिए अब बढ़ते हैं अपनी ब्लैक वाली गाड़ी की तरफ। तो यहाँ भी लॉक एंड लॉक के लिए same mechanism, grey fabric, same controls दिए गए हैं, मिरर ऑटो फोल्डिंग है इसमें। ये AC vent, headlamp leveller, pedals आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे की के लिए जगह नहीं है, और कई सारे चेंजेस इस वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं। रिमोट की मिल जाएगी और रिक्वेस्ट सेंसर डोर हैंडल्स पे गिवन है।
चलिए इसका स्टेयरिंग भी सीधा कर देते हैं और इसके कंट्रोल्स चेकआउट करें तो इसमें प्रॉपर स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे स्पीडोमीटर भी चेंज हो गया है और टच स्क्रीन सिस्टम मिल गया है आपको। उसके बाद ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल तो सेम ही है और नीचे यूएसबी सॉकेट ऐड हो गया है। आर्मरेस्ट अभी तक आपको इस वेरिएंट में भी नहीं मिल पाया है। इसके अलावा बात करें तो मिरर मिल जाता है पैसेंजर साइड, केबिन लैंप है, माइक इसमें भी है आईआरवीएम मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ, और इसमें ड्राइवर साइड भी मिरर आ चुका है और माइक यहाँ पे दिया गया है। चलिए अब देख लेते हैं एक बार डैशबोर्ड, सॉरी ग्लव बॉक्स को। तो यहाँ पे भी आपको लैंप ऐड ऑन कर दिया गया है, जो कि माइन्यूट डिटेल्स हैं बट रात में ये आपके बहुत काम आती है। चलिए अब एक बार आपको स्पीडोमीटर चेकआउट करा देते हैं। तो ऐसा कुछ वेलकम फंक्शन है और इसके बाद कुछ ऐसा सा एनालिटिक्स आपके सामने आता है। कमेंट सेक्शन में बताएं आपको पसंद आया कि नहीं। चलिए अब बारी आ गई है रियर सीट पे चलने की और चेकआउट करने की कि रियर में क्या डिफरेंसेस हैं। तो door panel as it is मिलेगा और यहाँ चेकआउट कर लेते हैं आर्मरेस्ट आया कि नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आर्मरेस्ट आ चुका है और एक बार ये प्लास्टिक हटा देते हैं तो armrest with cup and phone holder दिया गया है, जो कि एक बहुत अच्छा पॉजिटिव पॉइंट बन जाता है। और रियर से कुछ ऐसा लुक आता है। रियर में केबिन लैंप फॉलो किया जा रहा है और पार्सल ट्रे ऑब्वियसली इसमें है ही। चलिए अब बाहर निकल जाते हैं। राइट साइड में फ्यूल फिलर कैप मिलेगी। अब बात कर लेते हैं इस टच स्क्रीन सिस्टम की, थोड़ा टच रिस्पॉन्स की। तो ओवरऑल म्यूजिक सिस्टम का रिस्पॉन्स आपको एक सेपरेट वीडियो में देखने को मिलेगा, जिसमें हम कंपेयर करेंगे XL और XV वेरिएंट का म्यूजिक सिस्टम। अभी आप चेकआउट कर पा रहे हैं radio, media, phone, vehicle settings और स्मार्टफोन इंटीग्रेशन। अगर आपको डिवाइस कनेक्ट करना है तो आप ऐड दबाएं, ओके दबाएं, दोबारा ओके दबाएं और एक और बार ओके दबाएं। यहाँ पे आप कैंसिल कर सकते हैं और अपना डिवाइस सर्च कर सकते हैं और आपका डिवाइस शो होने लग जाएगा। चलिए अदर एस्पेक्ट्स में रेडियो दिया गया है, सेटिंग्स देख लेते हैं। तो इसमें जनरली ऑडियो सेटिंग्स हैं। व्हीकल में आपको व्हीकल सेटिंग्स मिल जाती हैं। ये चेक करें, रियर व्यू कैमरा ऑन या ऑफ कर सकते हैं। और ड्राइविंग इको को देख लेते हैं एक बार। तो ये आपके ड्राइविंग हैबिट्स के बारे में बताता है। ये भी एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है। इसके बाद टच स्क्रीन का रिस्पॉन्स ओवरऑल काफ़ी अच्छा है। और ये चेकआउट करें इसका रियर कैमरा। अभी रिवर्स गियर डाल के भी दिखाएंगे। पहले यहाँ से ब्राइटनेस और अदर थिंग्स एडजस्ट कर देते हैं, जिससे हमें रात में हेल्प हो सकती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं वाइट बढ़ गया है और चेकआउट करें काफ़ी ब्राइट हो गया है डे टाइम में। चलिए अब एक बार रियर कैमरा डाल देते हैं तो रियर में आपको कुछ ये चीज़ें मिल जाएंगी। फाइनली अगर वीडियो को कंक्लूड करें तो XL वेरिएंट से XV वेरिएंट में कुछ प्रीमियम चीज़ों का अपग्रेड मिल जाता है आपको। और अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है और आपको इन चीज़ों की वाकई में ज़रूरत है तो आप बिल्कुल XL से XV वेरिएंट पे अपग्रेड कर सकते हैं। और ये सभी फीचर्स इसके प्राइस गैप में बिल्कुल वर्दी हैं और कहीं कोई गैप नहीं आता है। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।